तो फ्रेंड आज बात करूंगा android 15 beta 1 update करने के बाद आपको अपना Pixel mobile phone में क्या-क्या न्यू फीचर्स देखने को मिलेगा, मोबाइल परफॉर्मेंस कैसा है एंड आपको ये अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ओके, तो ये मेरे हाथ में Pixel 6a mobile phone है। Pixel 6 सीरीज के साथ साथ Pixel 7 and 8 सीरीज में ये अपडेट देखने को मिलेगा। ठीक है, android 15 मेनली फोकस्ड है सिक्योरिटी एंड एआई फीचर्स के ऊपर। This is android 15 beta 1। तो इसमें आपको ज़्यादा फीचर्स तो देखने को नहीं मिला, बट इसके बाद और भी बीटा अपडेट आएगा, उसमें और भी फीचर्स ऐड होगा, और भी इम्प्रूव्ड होगा एंड जो फाइनल रिलीज होगा तब पूरा कॉम्पैक्ट इम्प्रूव्ड पैकेज देखने को मिलेगा। ठीक है, एंड ये जो android 15 का फाइनल स्टेबल अपडेट है ये मोटा-मोटी आपको अगस्त सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। ओके, तो आप अपना Pixel mobile phone में android 14 से android 15 beta 1 पे अपडेट करने के बाद जब भी आप अपना मोबाइल फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल डाउन करके यहाँ पे जितना भी ऑप्शन है ये सभी ऑप्शन को यूज़ करने के लिए आपको लॉन्ग प्रेस करके यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट यहाँ पे जिस ऑप्शन को यूज़ करना चाहते हो उसको ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे एक शॉर्ट पैनल ओपन हो जाएगा एंड आप यहाँ से इसको ऑन ऑफ एवरीथिंग कंट्रोल कर पाएंगे। ठीक है, इसके साथ साथ अभी आप यहाँ पे अपना मोबाइल फ़ोन में पार्शियल स्क्रीन रिकॉर्ड कर पाएंगे। मतलब आप यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे जाकर टैप करेंगे तो यहाँ पे single app and entire screen दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंगल ऐप के थ्रू आप किसी भी रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन में जितना भी एप्लीकेशन है, आप किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर टैप करके जब भी आप उस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो उसी एप्लीकेशन ही आपका रिकॉर्डिंग होगा एंड बैक आएंगे तो तुरंत वो रिकॉर्डिंग ऑफ भी हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से ऊपर में देखिए वो रिकॉर्डिंग ऑफ भी हो गया। एंड यहाँ पे जो एंटर स्क्रीन का ऑप्शन है आप इसको सिलेक्ट करके स्टार्ट रिकॉर्ड पे टैप करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन में जो भी एक्टिविटी होगा वो सारा एक्टिविटी यहाँ पे रिकॉर्ड होता रहेगा। एंड जब तक ना आप ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल डाउन करके इसको पर टैप करके इसको स्टॉप करेंगे तो वो रिकॉर्ड कंटिन्यू होता रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप अपना हिसाब से अभी ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग को कंट्रोल कर पाएंगे। ओके, इसके साथ साथ android 15 में आपको सैटेलाइट मैसेजिंग फीचर सपोर्ट देखने को मिलेगा। आप सेटिंग पे आकर यहाँ पे सैटेलाइट मैसेजिंग टाइप करेंगे तो यहाँ पे सैटेलाइट मैसेजिंग के एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर टैप करेंगे तो अभी यहाँ पे कोई भी इसका जो फीचर्स वगैरह सेटिंग देखने को नहीं मिलता। मतलब ये अभी जस्ट ये ऑप्शन आया, मतलब ये फीचर्स उतना अच्छा से डेवलप नहीं हुआ, बट नेक्स्ट अपडेट में डेफिनेटली ये और भी इम्प्रूव्ड होकर आपको अपना मोबाइल फ़ोन में देखने को मिलेगा। ठीक है, एंड उस टाइम इसके ऊपर बात किया जाएगा। ओके, तो आप अपना मोबाइल फ़ोन में पब्लिक वाईफाई को यूज़ में लेते हो तो यहाँ पे आपके लिए एक सिक्योरिटी फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलता है। आप यहाँ पे इंटरनेट एंड वाईफाई पे टैप करके यहाँ पे जो वाईफाई है इसके ऊपर सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे नीचे एक प्राइवेसी करके ऑप्शन देखने को मिलेगा।
इसके ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है सेंड डिवाइस नेम, इसको आप ऑफ कर देंगे एंड आप किसी पब्लिक वाईफाई में, फ्री वाईफाई में कनेक्टेड रहेंगे तो आपका जो आईपी है या आपका मोबाइल फ़ोन का जो नेम है वहाँ पे शो नहीं करेगा एंड आप उस पब्लिक वाईफाई को बिंदास यूज़ कर पाएंगे। तो इस तरह से आप पब्लिक वाईफाई से आपका मोबाइल फ़ोन का जो आइडेंटिफिकेशन है, जो प्राइवेसी है, उसको प्रोटेक्ट कर पाएंगे। ओके, एंड अभी आपको एप्लीकेशन के अंदर आर्काइव फीचर्स देखने को मिल जाता है। जो भी एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं उस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे ऐप इन्फो में जाइए तो यहाँ पे एक आर्काइव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर टैप करेंगे तो तुरंत आपका जो एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन यहाँ पे आर्काइव हो जाएगा। एंड इसको अनआर्काइव करने के लिए इसके ऊपर टैप करेंगे तो फिर से आपका प्ले स्टोर से डाउनलोड होगा, उसके बाद ये आप यूज़ कर पाएंगे। तो ये मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, मतलब थोड़ा सा ऑड लगा। अनआर्काइव के बाद इसको आप आर्काइव करने के लिए फिर आपका मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट का ज़रूरत है, उससे फिर ये डाउनलोड होकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये थोड़ा मुझे ऑड लगा, उतना यूज़फुल फीचर्स नहीं लगा। बट ये android 15 में फीचर्स ऐड हुआ तो I don't know इसका क्या यूजेस होगा इन फ्यूचर। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये फीचर्स आपको कैसा लगा, ठीक है। तो यही कुछ फीचर्स यहाँ पे देखने को मिला। एंड बाकी ये बीटा वन update करने के बाद जो प्रॉब्लम मुझे अपना Pixel 6a में देखने को मिला वो है कि android 14 update hone ke bad यहाँ पे जो कैमरा है उसको आप as a web cam use कर पाते थे, बट अब ये android 15 beta 1 update करने के बाद यहाँ पे जो वेब कैम है इसको मैं जब भी यूज़ करने के लिए टैप कर रहा हूँ तो ये वेब कैम यहाँ पे काम नहीं कर रहे हैं। तो वेब कैम को सिलेक्ट कर रहा हूँ तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ से अनसिलेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम मुझे अभी देखने को मिला ये बीटा वन update करने के बाद। हो सकता है कि इन फ्यूचर ये ठीक हो जाए, बट अभी के लिए एक प्रॉब्लम है, ठीक है। एंड बाकी जो स्मूथनेस का बात करूँ तो जो मैं इनिशियली मुझे लगा था कि हल्का सा लैग हो रहा था, बट अभी वो लैग कुछ नहीं हो रहा है। स्मूथली आपका अपना मोबाइल फ़ोन का ऑपरेट कर पाएंगे, कोई इशू नहीं है। बाकी कुछ भी नेटवर्क वगैरह ये सब में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। यहाँ पे जो वाईफाई है इसको ऑफ करके जब भी मैं अपना जो फाइव जी है, जो जियो फाइव जी है, इसको हम सिलेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे फाइव जी बराबर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो अपना मोबाइल फ़ोन में कोई भी ये नेटवर्क इशू जो है इसको फेस नहीं करेंगे या बैटरी इशू, ये सब प्रॉब्लम तो नहीं है। तो यही कुछ फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी यहाँ पे जो डिज़ाइन लेआउट का बात करूँ तो उसमें उतना कुछ खास चेंजेस नहीं हुआ, जो भी पुराना आपको देखने को मिल रहा था वही सेम है। बट यहाँ पे जो विजर्ड है यहाँ पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा जो डिज़ाइन है उसमें आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। बाकी और कहीं पे भी मुझे उतना कोई चेंजेस नज़र नहीं आया, ठीक है। एंड उसके साथ साथ ये android 15 beta 1 में उतना भी खास कुछ फीचर्स है नहीं जिसके लिए आपको एकदम अपडेट करना ही करना है। तो अभी के लिए आप चाहे तो इसको अपडेट मत कीजिए, नेक्स्ट बीटा अपडेट में देख लेते हैं और क्या न्यू फीचर्स यहाँ पे ऐड होता है, एंड उसके बाद आप डिसाइड कर लेना, ठीक है।